ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। जिस कार्यक्रम की तैयारियां लंबे वक्त से चल रही थी उसे कल दुनिया भर के करीब 200 करोड़ लोगों ने देखा भी और सुना भी। Howdy Modi कार्यक्रम में प्रधानमंत्री Modi और अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पहली बार एक साथ संबोधन दिया। ऐसे में अमेरिका में शुरू हुआ नमोत्सव। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने रविवार को अमेरिका के ह्यूस्टन में Howdy Modi कार्यक्रम में 50,000 लोगों को संबोधित किया। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी में Modi ने पाकिस्तान का नाम लिए बगैर कहा कि अब आतंकवाद को पालने वालों के खिलाफ निर्णायक लड़ाई का समय आ गया है, इसमें ट्रंप हमारे साथ हैं। इस पर Modi ने ट्रंप को आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई के लिए स्टैंडिंग ओवेशन भी दिलवाया। अनुच्छेद 370 हटाने का फैसला लेने वाले सांसदों के लिए भी स्टैंडिंग ओवेशन कराया गया। पीएम Modi ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की तारीफ करते हुए उन्हें अद्भुत और अकल्पनीय बताया है। साथ ही उन्होंने कहा कि राष्ट्रपति ट्रंप भारत के अच्छे दोस्त हैं। वहीं उन्होंने अनुच्छेद 370 के मुद्दे पर पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान का नाम लिए बगैर उस पर वार किया। पीएम Modi ने इशारों इशारों में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान पर तंज कसे और कहा कि भारत अपने यहां जो कर रहा है उससे कुछ ऐसे लोगों को दिक्कत हो रही है जिनसे खुद अपना देश संभल नहीं रहा। और अब हम आपको सुनाते हैं कि Howdy Modi कार्यक्रम में प्रधानमंत्री Modi संबोधित करते हुए अनुच्छेद 370, पाकिस्तान और ट्रंप सरकार को लेकर क्या कुछ कहते हुए नजर आए, जरा सुनिए।
देश के सामने 70 साल से एक और बड़ा चैलेंज था, जिसे कुछ दिन पहले भारत ने फेयरवेल दे दिया है। आप समझ गए? ये विषय है आर्टिकल 370 का। आर्टिकल 370 ने Article 370 ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों को विकास से और समान अधिकारों से वंचित रखा था। इस स्थिति का लाभ आतंकवाद और अलगाववाद बढ़ाने वाली ताकतें उठा रही थी। अब भारत के संविधान ने जो अधिकार बाकी भारतीयों को दिए हैं, वही अधिकार जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों को भी मिल गए हैं। भारत अपने यहां जो कर रहा है, उससे कुछ ऐसे लोगों को भी दिक्कत हो रही है जिनसे खुद अपना देश संभल नहीं रहा है। इन लोगों ने भारत के प्रति नफरत को ही अपनी राजनीति का केंद्र बना दिया है। ये वो लोग हैं जो अशांति चाहते हैं, आतंक के समर्थक हैं, आतंक को पालते पोसते हैं। उनकी पहचान सिर्फ आप नहीं, पूरी दुनिया अच्छी तरह जानती है। अमेरिका में 9/11 हो या मुंबई में 26/11 हो, उसके साजिशकर्ता कहां पाए जाते हैं? साथियों, अब समय आ गया है कि आतंकवाद के खिलाफ और आतंकवाद को बढ़ावा देने वालों के खिलाफ निर्णायक लड़ाई लड़ी जाए।
A sense of leadership, a passion for America, a concern for every American, a belief in American future and a strong resolve to make America great again. And he has already made the American economy strong again. He has achieved much for the United States and for the world. Friends, we in India have connected well with President Trump. The words of candidate Trump, अब की बार Trump सरकार।